स्टार्ट करते हैं आज की हम अपनी क्लास को देखो बचो अभी तक हम यह तीन टॉपिक्स देख चुके इंट्रोडक्शन वाला पार्ट आपको याद करने की जरुवत नहीं एक रीडिंग लगा के छोड़ देना अगर मन करें तो वह भी नहीं करोगे तो भी चलेगा दो मिनिट लगा के रिवाइस करते हैं अभी हमने क्या पढ़ रखा है उसके बात करेंगे आज ही क्लास को कि मै क्लिमेंट करते हैं पहले है क्लेड़ करते हैं क्या काम करना है इसके जान और करते हैं क्यों करते हैं cake करते हैं में क्लीज प्रोसेस हमने चार स्टेप में देखी थी सबसे पहला था हमारा आइडेंटिफिकेशन डिवीजिन अब प्लैन के अंदर आपने अब्जेक्टिस बता जीए कि आपको क्या चीव करना है इसके बाद बताईए क्या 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 काम करना है आइडेंटिफाई कीजिए तो इसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कीजिए डिवाइड ऐसा होना चाहिए कि सारे टास्क मैनेजबल हो जाए और किसी के ओपर कोई भी बर्डन ना हो इसका मीनिंग क्या था बच्चो कि जो भी आपने छोटे-छोटे पार्ट में काम को डिवाइड किया है और जो सिमिलर नेचर के उनको ग्रुप कर दो और क्या बना दो उसका एक डिपार्टमेंट बना दो जैसे बहुत सारी चीज़े खरीदनी होती है तो एक परचेस यह उस गुरुप को डिपार्टमेंट मना दिया थर्ड हमारा असाइनमेंट ऑफ डिवी इसका मतलग है कि डिपार्टमेंट मनाने के बास एक डिपार्टमेंट का हम हैड रखेंगे और उस डिपार्टमेंट का हैड अपनी टीम को उनकी काबिलियत के अकौर्डिंग उनकी काफी नहीं होता है हमको दो बाते ध्यान में रखनी होती है कि कौन किसको और करेगा और कौन किसको रिपोर्ट करेगा क्यों कि अगर मैं को काम दे दूँ और आपसे मैं जवाब नहीं मांग वहां तो आप काम करो या ना करो मुझे कैसे पता लगेगा तो यू शुड बी आं क्लास का रिविजन जो आपने लाज दो क्लास करें ओके कमिंग बेक टुदा इंडेक्स आज हम जो टॉपिक करने वाले बच्चों वारा ओगनाइजिन स्टॉक्चर का फंक्शनल वाला पार्ट तो काफी इंपोर्टेंट क्लास है आज की अगर आज की आज की क्लास हमने सम कभी कोई परसं जब बिजनस स्टार्ट करता तो वा छोटे लेवल का मतलब है वो अकेला ही काम कर रहा होता है उसके बाद क्या होता है धीरे धीरे वह टीम भड़ाता है कभी एक जना एड करेगा फिर दो एड करेगा पर तीन खरेगा फिर पांच घरेगा तो देखा जाए लेकिन मान के चलो फ्यूटर में आपका बिजनेस बहुत बढ़ा होगा जो की होगा यह आप मेहनत को होगा तो मुझे इक बात पताओ कि आप सौल लोगों को को अकेले मैनेज कर सकते हो नहीं कर सकते हो क्या एक स्कूल का प्रिंसिपल क्या पूरे स्कूल को केला मैनेज कर सकता है क्या मुकेश अंबानी जी पूरी लैंस कंपनी को केले मैनेज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं क्या पूरी इंडिया को इखटे मैनेज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो मतलब यह जब ऑगनाइजेश लोवर लेवल येस चैप्टर नमबर वन का इस टॉपिक के अंदर यूज हो रहा है हम क्या बनाते हैं टॉप लेवल मिडल लेवल लोवर ऐसे हम क्या बनाते हैं मैंडिजमेट के लेवल बनाते हैं और हर एक लेवल के पास हम एक पावर देते हैं कि वह अपने डिपार्टमे लेवल्स बनाती है इन्ही levels को हम क्या बुलाते हैं organization structure बुलाते हैं कि कैसे आपने organization की रूप रेका बनाई हुई है कौन उपर वाली position पर है कौन नीचे वाली position है कौन same level पर है कौन उपर नीचे वाले level पर है कौन किसको order दे रहा है कौन किसको report कर रहा है यह सारी चीज़े जब हम एक structure में convert कर देते हैं एक framework में convert कर देते हैं उससे हम क्या बुलाते हैं Centre organization structure अब family tree को ले लो सबसे पहले हमारे दादा दादी उसके पाथ पापा और मम्मी चाचा चाची उसके बाद हम भाई नहें तो यह क्या टेबल से नहीं बज़ा है वह फिर ये दोनो फिर ये दोनो तो यह क्या है यह क्मारा ऑपार समझ में आरी बात आपको बच्चों बहुत से ही रीट करेंगे तो और पर इच्छी से क्लियर हो जाएगा देखो क्या लिखा हुआ है अच्छा ओगनाइजेशन स्ट्रॉक्चर हमारी ओगनाइजेशन में होना चाहिए देखो आगे लिखा हुआ है एस ऑगनाइजेशन ग्रों कोडिनेशन बिकम्स दिफिकल्ट ड्यू इंक्रीज इन स्ट्रॉक्ट्ट्रल हायर्की इस मतलब लेवल्स उप मेनेजमेंट तो उन्हें क्या बोला है जैसी जैसी बड़ी होती जाती कोडिनेशन करना मुश्किल हो ज जाधा चीजे हो रही हैं अलग-अलग function हो रहे हैं और हरे को कोडिनेट करना मैनेज करने में डिक्कत हो जाती है तो इस केस के लिए हमको क्या चाहिए होता है अगर आप चाहो अगर आप कोशिश करो क्या आपको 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 क्या करना पड़ेगा उसके structure पर उसके की बुक पढ़ा हो ना कभी Peter Drucker की बहुत मोटी-मोटी किताब होती है असल में यह है हमारे असली management गुरू इतनी मोटी-मोटी किताब है management की उपर करना है वह पढ़ दी तो अच्छा सा management आप सीख जाओगे तो इन्होंने भी बताया है कि हाँ एक अच्छे organization structure होने की importance क्या है तो उन्होंने definition या definition के statement दे रखा है क्या दे रखा है और इसको हम छोड़ नहीं सकते हैं और wrong structure आपकी business की performance को बहुत जादा परिशान कर सकता है बलकि destroy भी कर सकता है तो इन्होंने बड़ी important बात बोली इस चीज़को आप ध्यान में रखने वाले हैं सर समझ में आ गया organization structure का मतलब क्या definition भी कर दो तो चलो definition भी कर लेते definition बड़ी simple सी है organization structure का मतलब क्या define as the framework within which managerial and operating tasks are performed framework का मतलब होता है वह structure की कौन ऊपर है कौन नीचे है framework की simple way में कह सकते हो कि कैसे चीजों का मैं घटा रग नहीं तो किस तरीके से वह दिखाई देगी उसको हम framework बुलाते हैं इक specific relationship between people work and resources समझ में आने लग गया हुआ कि कौन किस किसका बॉस है कौन किसका junior कौन किसका साती है काम कैसे करना resources power कितनी है यह सब किसके अंदर हम देखते हैं organization structure के अंदर हम देखते हैं आगे नोंने इसकी बात को extend किया हुआ है यह correlate करने में मदद करता है कोडिनेशन करने में मदद करता है किसके बीच में लोगों के बीच में physical and financial resources के पीच मतलब मशीन वगया और financial resources अब को पता है हमने क्याने का departments बना रखें और फिर इनके नीचे अपने further employees होते हैं तो यह क्या है organization structure है clear हो रहा है ओके बहुत बढ़ेंगे इस डायराम के बाले में पढ़ेंगे वह आगे और भढ़ लेते हैं इसके बच्वे concept आता हो आता हमारा span of management concept span of management का important meaning क्या है span of management का मतलब होता है कि एक manager कितने employees को effectively handle कर सकता है उसको क्या बलाते है span of management कहले का हुआ है span of management refers to the number of subordinates that are effectively managed by a superior कितने employees को effectively manage कर सकता है सब्सक्राइब कर पाएगा उतने कम वो लोगों को हैंडल कर पाएगा हमको उतना ही लेवल भड़ाने पड़ेंगे सब्सक्राइब यहां पर लिखा हुआ है तो वह यहां पर लिखा हुआ है एक बार रखना वन माक में एक बार M.C.Q आया था हायर दस्पैन ओफ मेनजमेंट डेश था लेवल्स उप मैनेजमेंट थाप करना हायर दस्पैन लोवर दस्पैन यॉवर दस्पैन क्लियर हो गया ओके आगे उन्होंने थोड़ी सी और तारीफ कर रखी ओगनाईशन स्ट्च तो एक अच्छा organization structure होगा तो आप अराम से communicate कर पाओगे scalar change जैसे और control होगा operations का मतलब यह जो head होगा अराम से अपने department को handle कर लेगा यह आपको framework बताता है कि किस तरीके से काम करना है कौन क्या काम करेगा integrated unit की तरह जैसे finance department पूरा एक मिलकर काम करेगा और बाकी departments और लोगों के सांथ क्या करेगा coordinate करके काम करेगा तो यह simple way में organization structure की तारीफ हो रही है आपको basically organization structure की definition याद रखने है इस particular topic से वह हमने यहाँ पर देख लीती है पीटर ड्रतर वाले पॉइंट के नीचे बच्छा आपको यह notes काम मिलेंगे आपको पता होना चाहिए description के अंदर ही telegram channel का link है वहाँ पर आप चाहिए आपको notes मिल जाएंगे इस chapter के नोग इससे पहले वाले के वह से आने वाले सब के मिल जाएंगे अब depending upon the size and nature of the organization को दो पार्स में डिवाइट कर सकते हैं बिल्कुल सही हम बहुत सारे तरीके होते हैं जैसे मानके चलो एक आपकी organization एक बड़ी organization है ठीक है तो आपकी organization में कौन सा structure लगेगा रिलाइंस कंपनी के organization में कौन सा structure लगेगा टाटा में कौन सा structure लगेगा आपकी बाजुवाली दुकान में कौन सा structure लगेगा यह सर हम किसके अंदर देखते हैं इस चेप्टर की खास बात पता हूं क्या इस चेप्टर से कुछ भी पूछा जा सकता है बाकी सारे चेप्टर से आप निकाल सकते हो लेकिन इस चेप्टर में मेरा experience रहा है लास्ट दस साल को पढ़ाने का और दो साल मैंने पढ़ाई भी करीती एक्स्रा तो इसके अंदर मैंने यह देखा है कि इस चेप्टर से बेसिकलिया कुछ भी पूछ सकते हो सब कुछ ही important है इसलिए मैं चेप्टर को करते हैं एक है functional structure और दूसरा हमारा divisional structure आज हम कौन सा पढ़ने वाले functional structure पढ़ने वाले हैं तो स्टार्ट करते है functional structure नाम से पदर लग रहा है function से कुछ related तो एक बाद पढ़ते है पहले डाग्राम समझ लिया तो टॉपिक खतम हो ही जाएगा इसको मैं जूम कर देता हूं पच्छे से तो आपको बहुत ही clarity में सुनाई दिखाई देगा सुनाई के दिखाई देगा देखो बचो आपने देखा एक company का head दिखाई देरा managing director उसके नीचे हमने अलग-अलग department बनाया है human resource department मार्केटिंग डेपाट्मेंट मनाया है रिसरच एंड डेवलोप्मेंट मनाया है और भी बना सकते हैं जैसे मना सकते हैं हमको लोगों को higher करना होता है मार्केटिंग लिभुष क्रोश करते हैं इंप पैसे ने पैसा लगता है इसको पैसा को सभागनेंगा गरते हैं मुँद्र तो यह अलग अब आपने यह अब नामको करना होता है मार्केटिंग का फंक्शन होता है इसार्च अगुडप्मेंट का होता है तो मैंने पूरे organization को function के basis पर distribute कर दिया तो इस structure को क्या बुलाया जाता है functional structure बुलाया जाता है आप आपको अच्छे से clear हो गया definition रीट करेंगे अब तो और ही easy हो जाएका मारे लिए एक second रुपना definition आपकी screen पर आचुगी एक पर रीट करते हैं क्या रेखा हुआ grouping of jobs of similar nature under functional and organizing this major function as separate department creates a functional structure वही बात या पर लिखे हुई है हम similar nature के job को एक function माल देते हैं और उस function को separate department बना देते हैं इस करने को हम क्या बलाते हैं कि हमने क्या बना दिया एक functional structure बना दिया है और हर एक functional structure के department का अपना एक head होता है clear हो गया समझ में आ गया और जैसे किया देखो human resource का अपना head होगा marketing का अपना head होगा research and development का अपना head होगा और purchasing अपना head होगा लेकिन इन चारों का भी head हो कौन है हमारे managing director साहब समझ में आ गया clear हो गया ओके अब दिखो बचो यहाँ पर रोन ने एक example दे रखा है वह जो हम पढ़ चुके हैं एक manufacturing organization के अंदर बहुत सारे function हो सकते हो कौन कौन से हो सकते हैं production करना purchase करना marketing करना finance account को संबालना और personal मतलब human resource को संबालना clear हो गया और फॉर्दर हम इनको फॉर्दर section क्लासिपाई कर सकते हैं मतलब यह organization structure एक ऐसा design है जिसके अंदर हम similar nature की jobs को एक department बना देते हैं हो क्या clear बच्चों आपको की वारा यह functional structure क्या होता है बहुत से अब इसके advantage औ disadvantage पढ़ लेते topic खदम हो जाएगा हमारा देखो बच्चों हमारे पास इसकी 6 advantages एक एक करके सारी पढ़ते हैं तो पहले advantage क्या है इसमें हम occupational specialization हासिल कर लेते हैं क्या लेका हुआ है occupational specialization occupation का मतलब होता है का तो ऑफिसी बात है functional structure के अंदर अपने function को हमने काम बना दिया ठीक है human resource तो human resource human resource के काम को करने में specialized होगा क्योंकि वो पूरे साल जिंदगी बार वही काम करने वाले finance department मना तो finance department के अंदर finance accounts related काम होगा तो उस काम को करने में specialized होजाएं क्योंकि वो काम वही करेंगे हम occupational के specialization हो जाएंगे क्या लेका हुआ इस प्रमोट्स efficiency efficiency होती है क्यों होती है क्यों होती क्योंकि employees similar task perform करते हैं और ऐसे में उनकी जो performance होती वो इंप्रूफ हो जाती है तो पहला क्या हो जाता है occupational structure occupational specialization होता है क्योंकि आप similar task को बार बार करते हो तो आपके efficiency improve हो जाती है second आप अराम से control कर पाते हों लोगों को और coordination बिठा पाते हो within the department मतलब है सारे लोगों को आपके department it helps in increasing managerial efficiency and operational efficiency similar nature का काम हो रहा है आप specialized हो गए हो तो आपके efficiency होगी काम करने की करवाने की काम करने मतलब operational काम करवाने की मतलब managerial दोनों ही increase हो जाएगी और efficiency का मतलब मालू है कम time में कम cost में तो ऐसे case में हमारा जो profit होगा तो हो increase हो जाएगा समय मारी चीज फूर्थ जो advantage क्या रहे है बच्चो इट लीड्स टू minimal duplication of efforts which result in economies of scale and lower cost minimum duplication of effort इसका मतलब क्या होता है कि हम easily coordinate कर पा रहे है इसली कॉडिनेट कर पा रहे है specialization कर रहे है तो कोई भी काम duplicate नहीं होता है for example मेरे department में 10 लोग है तो मैं दसों को अलग-अलग काम swap हूँगा मतलब यह हर कोई अलग-अलग काम करेगा तो कोई भी duplication नहीं होगा plus हम बड़े level पे काम कर पाएंगे और जो हम बड़े level पे काम करते हैं तो हमारी जो per unit cost है वो कम आ जाती है जैसे for example मान के चले आप एक बड़ी सी machine trade के लेकर आए उसमें से आप चार unit बना रहे हैं तो मुझे बहुत पता हो चार unit कितनी महंगी बनेंगी क्योंकि machine बहुत बड़ इसको लाने का खर्चा electricity का खर्चा लेकिन आप उसी machine से 10 लाग unit बना रहे हो तो क्या होगा आपको per unit सस्ता पड़ेगा समझ महा रहा है तो इसी को बोलते economies of scale and lower cost economies of scale का मतलब होता है जब आप बड़े level पर काम करते हो तो आपको per unit cost जो है वो कम आती है चुले एक example देते economies of scale का मांगे चलो आप transport का काम है bus driver हो ठीक है आप एक bus driver हो पूरी bus में सिर्फ एक इंसान है ठीक है जिस उसको आपको 10 km लेके जाना है तो मुझे एक बार पताओ 10 km आपको मांगे चलो petrol लग रहा है 100 रपे आप उससे कितनी cost लोगे आप उससे 100 पे लोगे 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 10 km किस्यादा क्या लोगे तो आपको कुछ फायदा हुआ आपको कुछ फायदा है नहीं हुआ जितना आप 1000 कमाए 100 पे पेट्रोल लगा के तो मतलब जो आपने बड़े लेवल पे काम किया तो आपके खर्चे कम हो गए और आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो यही बात यहां पर लिखी हुए economies of scale था चारो पंट क्लिर हो गए पहला occupational specialization को कि आप एक ही काम को बार बार करने हो तो क्या है आप duplication करते हैं यह economies of scale का फाइदा उठाते हो और कम घर्चे में काम कर लेते हो ख्लीर वहादा बचा आपको तो खेट क्या दे रखा है आप अपने employees को easily train कर पाते हो उनको easily skill दे पाते हो क्यों दे पाते हो क्योंकि आपको गिनी चुनी skills पर इनको काम सिखाना है मतल मतलब यह एक department के अंत्रा अपने लोगों को train करना हो जाता है क्योंकि उनको कुछी चीजे सिखानी हो तो हर एक चीजे नहीं सिखानी हो तो क्या को यह point clear हो गया okay और अगला जो last advantage हो क्या है different functions get due attention मतलब यहाँ पर हर एक function की जैसे marketing human resource research हर एक अपनी अलग importance है तुमको हर एक को अलग attention दी जाती है importance दी जाती है clear हो गया बहुत सही तो बचो यही थी मारी advantages अब disadvantage करेंगे पांच मिनिट के अंतर ओफिस इस topic को complete करेंगे पहला disadvantage क्या है क्या लेका a functional structure place less emphasis on overall organizational objective than the objective pursued by the functional head मतलब यह अब मान के चलो हो एक finance department के head हो तो आप अपने department के objectives को जाधा importance दोगे ते लगाने गया organization को objective मतलब यह मैं अपने department के संब कुछ गड़बड़ी नहीं करूँगा मैं अपने आप पे कोई आश्न आने दूँगा मेरी impression है वो खराब नहीं होना चाहिए तो मतलब मैं अपने department के लिए जो फैसले है मैं अपन organization objective पर कम ध्यान देते हैं हम अपने function के department पर ज्यादा ध्यान देते हैं जैसे मान के दिखाम क्या है पैसे को effectively यूज करो लेकिन organization objective के है ज्यादर साथ profit कमा तो function बोला मुझे नहीं पता profit के बारे मैं ज्यादा खर्च नहीं करने वाला पता चला है महीं नौकरी चलिए तो व कोशिश करता है और वो कहता कि मैं हूं बेटा तभी तुम काम कर पा रहे हो समझ में आ रही यह चीज़ तो हर कोई अपने आपको बढ़ाने की कोशिश करता है clear हो क्या समझ में आ रहा है क्या लिखा हुआ है pursuing departmental interest at the cost of organization interest can also hinder the interaction between two or more departments वह लिखा हुआ है अगर आप अपने department की हित के बार में सोचोगे तो हो सकता है आपके बाकी department के संग coordination problem हो जाओ बल्की conflicts भी हो जाए अगला point के दिरखा है it may lead to coordination as information has to be exchanged across different departments क्या point है मैं फिर से लिख करूँगा it may lead to problems in coordination as information has to be exchanged across differently functional departments मतलब यह मान के चलो हम finance department के बनगा मार्केटिंग department वालों से बोला कि आप मुझे बताओ कि आप कितना खर्चा करने वाले हो फिर हम उससे साब से decide करेंगे कि आपको पैसा देना ही कि नहीं देना है समझ में यह चीज तो मान के चलो उन्होंने तो फटाफट से रिपोर्ट बदा दी कि आपको इतना खर्चा देना है लेकिन finance वालों को information provide नहीं कर रहा कि खर्चा कम करो की जादा करो समय में आरी यह चीज़ एक और एक्जामपल लेते हैं पर्चेस डिपार्टमेंट है उसने production डिपार्टमेंट से बोला कि बताओ कितना समान मंगा हूं जिससे मैं आगे order लगाता हूं पर्चेस department के काम है समान करहले तो पर्चेस वाला production сे बोल रहे मुझे बताओ कितना समान मंगाना है तो मैं घरिद का लओ और production वाला है वो बताई नहीं रहे वो अपने काम में लगा हूँ तो ऐसे केस में पर्चेस राखत बार पाएगा तो मतलब है information exchange चेंज करने में भी कॉडिनेशन में प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि हर कोई अपने लेवल पर काम कर रहा है ना हर कोई बीजी है समझा तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए वही चीज यहां पर लिखी हुई है जो तीसरी हमारे सामने वह दे रखी है डिस एडवार्टिज हो क्या है conflict of interest भी हो सकता है दो डिपार्टमेंट की पीछ वह उपर दे रहा है प्रॉब्लम को औरिनेशन में हो सकते हैं दूसरा इंटरस्ट में भी हो सकता है एक्जामपल के तौर पर मैं देता हूं मार्केटिंग रिपार्मेंट ना काम है मार्केटिंग करो अधरी स्कस्तमर सेल्स देपार्टमेंट सोचता है मुझे ज्यादा खרचा नहीं करना मुझे Б racont ticket माला मुझे moż ज्यादा पैसा चुछे फैनरे वालब्यृ औरils strike साखे लिए ने इस से क्या होगा दोवनओं की इंटरेस्ट अलग है वो कम खर्चे में काम करना चाता ह। च्छांट व पैसा मांगत हुआ हो तो दोनों के काम करने की तरीकंगा इन के दिपरेंस हो सकता है और तो लेकिन जो प्रोड़क्शन डिपार्टमेंट वो बोल रहा है कि अच्छे फंक्शन डालो लेकिन प्रोड़क्शन वाला बोले हम नहीं बना पाएंगे और आगे के रहा है इंटर डिपार्टमेंटा कॉंफ्रीक अन्से अर्डिक अर्ड कॉंफिक और कॉप्रेंटिन एक को शाय नहीं यह play अब बहुत होका जाए गाएं इस बिश्याटिक पीक्ता प्लेटिटी सब्सक्राइव सब्सक्राइब कॉछ सब्सक्राइब रहा जाएं other point of view मतलब यहां पर कहते रखा है आप एक finance department के बंग देओ आप उन्हें finance की knowledge बहुत प्यारी है लेकिन आप हर चीज़ को सिर्फ finance के नजरिये से देखते हो आप दूसरे नजरिये से देखी नहीं पा रहे हो आप marketing के नजरिये से आप sales के नजरिये से आप organization इंडेस के नजरिये से देखी नहीं पा रहे हो आपसे finance के नजरिये से देख रहे हो तो ऐसे case में आप inflexible हो जाओगे आप दूसरों की बात नहीं मानोगे सुनोगे नहीं तो वही बुला हुआ है कि functional head को टॉप management position की training नहीं मिल पाती है क्योंकि उनको अलग अलग area experience नहीं होता है एक finance department को marketing का production का sales का HR का experience नहीं होता है मतलब यह उनको top management position पर जो कि सबको handle करते हैं उसका experience नहीं मिल पाता है तो ऐसे कि प्रोमोशन होने के chances कम हो जाते हैं वह inflexible है ना वह जानते ही नहीं कि बाकी department किसे आप से काम करते हैं तो भाईया जब यह नहीं पता बाकी कैसे काम का रहा है तो head कैसे बना सकता हो इसे क्लियर हो रहा है ओके लास्ट टॉपिक ऑफ दिस क्लाव स्यूटिबिलिटी यह structure आई रिपीट यह structure कॉल सी organization में लगते हैं functional structure क्या हम दुकान में लगाए एक separate human resource department बनाए या फिर एक finance department बनाए एक HR department बनाए ऐसा करना चीन नहीं depending upon the size of the organization तो आगर आपकी organization का size large है तब आपको functional structure की ज़रूद पढ़े दूसरा आपकी आपको अच्छे से clear हो गया होगा मैंने काफी detail में explain करने क्योशिश करिए इस विए से से माई class आधे खंटे की हो गई चलिया बच्चो आज class को इन पर करते हैं आप आप से मुला करते हैं next class के जिसके दम डिवीशनल structure को स्टार्ट करेंगे तब तक अपना बहुत ख्यार रखना और इसको रिवाइस करके आना चैहिंद जैभारत बाएबाए